तोड़ी लंबी भी छुटी मिल सकती है, शिले बस अगर समापत हो गया तो, इसलिए ये दोपेर की क्लास चलती रहेगी ओनलाइन, और शाम को जरूर करना चाहिए सब लोगों को विशेश रूप से जिनकी एटेंडेंस कम है, तो उनको एटेंडेंस दी जा सकती है, आगे उ फिलाल उसकी नौट्स बनाने है, फिर नौड़ात्र के बाद एक Google फॉर्म बना देंगे, उसमें हर एक दिनकी नौट्स को अलग-अलग अपलोड कर देना है, अभी फिलाद नौट्स रोज-की-रोज-डेड डालकर नौट्स बनानी है, जो दोक्रick साब की क्लास होती है, काफी कुछ आपके सिलेबर्स का ही होता है उसमें तो आज हम बात करते हैं कर्म का महत्वर कर्मों के बीना शरील का निर्वा भी नहीं हो सकता ये साथ चर्चा हुई थी कि अगर हम कर्म नहीं करेंगे तो शरील भी हमारा टिका नहीं रहेगा खाना पीना ये सब भी एक तरह के कर्म ही है उसके लिए भी आपको आजकल के जमाने में पैसा भी कमाना पड़ता है तभी खाना मिलता है पहले के जमाने के तरह नहीं है सब कुछ फ्री में मिल जाए तो शरील का निर्वा भी नहीं हो सकता कर्मों के अनुसार ही इस जनम में और अगले जनम में फल मिलते हैं कर्मों के बारे में एक बहुत अच्छा उदारन आप लोगों के पास नौट पेन हो तो लिख लेना और वरना याद रख लेना इस तरह से कर्मों अगले जनम में भी हम लोगों को चिपकते हैं या हमें उसके फल भुगतने पड़ते उसका बहुत अच्छा उदारान दिया है गरूर पुरान में हैं साइद कि जैस तरह से जिनोंने भी गाउं में जो रहते हो या जिनोंने गौशाला देखी हो इसमें देखा हो तो कहते हैं कि हजारों गाई खड़ी हो उसमें से जो बच्छड़ा होगा वो अपनी मा को पहचान लेगा और अपनी मा का ही वो दूद पिएगा इसी तरह से कहते हैं कि इस जनम में जो कर्म है वो आपको अगले जनम में वो इसी तरह से आपको ही वो चिप केंगे कभी इसमें mismanagement नहीं होता है कि किसी का कर्म दूसरे को किसी कोची पगया ऐसा कहा जाता है कि हमारे मस्तिस्ख में जो भी हम कर्म करते हैं तो जैसे बार कोड में अलग-अलग कोड होते हैं इस तरह से कुछ कोड बनते जाते हैं और वो जब हम सरीर को छोड़ते हैं तो उसकी कहते हैं सौप्ट को भी बन जाती है क्योंकि आत्मा के साथ मन भी जाता है यह हमारे सास्त्रों में लिखा हुआ है इसलिए कहते हैं कि अगले जनम में भी मन ऐसा ही रहेगा अगरा मन को कंट्रोल करना नहीं शीखोगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा कहते हैं कि जो लोग प्राणी बनके रहते हैं वह प्राइण के साथ हैं कई जनम उ तक ακोर जो नीम fit मेरेते भी उस के लिएथ ने करना पड़ता है वीठी ने कहीते तो वो मन अपने आत्मा के साथ जाता है, एक कहानी भी बहुत इंट्रेस्टिंग थी, कि एक कुट्टा एक दुकान के सामने बैठता था और जब भी दुकानदार ज्यादा सामान दे देता था, या दोलने में फ़ड़ा ज्यादा दे देता था ग्रहक को, तो वो कुट्टा भूखने लगता था, तो पता लगाया क्या है, तो वो कहा गया कि वो उनके पिचाजी थे, और बहुत ही कंजूस थे पिछले जनम में भी, किसी को भी ज़्यादा चला जाए, तो उनको अच्छा नहीं लगता था, तो वो कर्म उनके, वो उनका जो सभाव था, वो यो नी बदल गई, मनुश्य में से कुटे बन गए, पर फिर भी वो सभाव गया नहीं, और जैसे ही ज़्यादा तोल दिया, ग्रहक को फाइदा हो गया, तो वो कुटा भूखने लग जाता था, ये बले ही कहानी है, साइंटिफिकली प्रूव करना मुस्किल है, पेरा साइकोलोज इसके उपर काम करते हैं, पर फिर भी कुछ तो ऐसी चीजे हैं, जो बले ही साइंस न पहुंच पाया हो, फिर भी एक सूपर साइंस है, जो इल्ल डेडी एग्रिष्ट है, जिसको मॉडरन साइंस अभी तक इतना नहीं समझ पाया है, पर इसका मतलब ये नहीं कि उसको नका इसके उल्ठा काम करता है, तो वो मनुष्य जनम उसको नहीं मिलता है, आसर्ति रहित कर्म करने के कारण ही, जनक आधि न प्रम सिद्ध की प्राप्ती की थी, उससे उल्ठा काम के वश ओकर रावन आधि की दुर्वति की मुझे लगता है ये हो चुका है, कोई नहीं चलो, तो जनक के बारे में कहा जाता है कि वो विधे थे उनको वो राज़ पाट तो संभालते थे राज़ा थे पर फिर भी उनके अंदर उच्छ अध्यात्मिक रिस्थिती थी आसकती नहीं थी और रावन वो ब्रामन था लेकिन उसके अंदर रहेंकार था काम वासनाई जी तो उसकी दूर्गती हुई तो इसलिए भी हमें कर्म करना चाहिए कि कोई न कोई वेक्ती आपको रोल मोडल मानता होगा या आपको आपका कोई चोटा बाई है आप से जो चोटे हैं वो आप से स जरूर यह विशेश रूप से जो उच पद पर है या जो माता पीता है बड़े भाई बैन है जिनको जो लीड कर रहे हैं ओफिस में कहीं कोई मेनेजर के पद पर है लीडर है इन लोगों को तो विशेश रूप से से स्टाचन करना चाहिए क्योंकि दुस्से लोग भी ऐसा प्रगट होता है कौन से कर्म के महत्वों में और कोई बात छूट रही है किसी को कुछ दिमाज में आरहा है कि कर्म के महत्वों में यह भी लिखा जा सकता है इस वक्त कौन आया वही बताओ कर्म के महत्तों में और कोई बात जाग रहे हैं न सभी ये सर्ट कर्म के महत्तों में और कोई बात आ रही है दिमाग में क्या लिखा जा सकता है चलो कोई नहीं जब नौट्स बगेरा लिखो न तब भी अगर आपको लगे की दिखानी है नौट्स तो दिखा जैना उसमें भी सजेशन्स दे सकते हैं फिलाल तो आप कॉंसेप्स क्लियर करो ताकि रटना ना पड़े कॉंसे कर्म करने चाहिए अपने सभाविक कर्म करने चाहिए ब्रामान के लिए पढ़ना ख्षत्री के लिए रक्षा करना वैसे के लिए इमानदाई से व्याफार करना शुद्र के लिए लोगों के सेवा करना इस तरह से एक्जाम्पल्स हैं इसी तरह चार जो स्टेज है विद्यासी के लिए पढ़ना, ग्रियस के लिए धन अर्जीत करना दान देना, फिर वान प्रस्थी के लिए वन में जाना और चन्यासी के लिए किश्वर प्राप्ति के लिए प्रत्न करनाौँ इस तरह से अलग-अलग कर्म है यग्ये के निमित की यह जाने वारे कर्मों से अतिरिक दूसरे कर्मों में लगा हुआ है, यहां तक हो गया था, मुझे यह याद आ रहा है, किसी को याद सायद आया नहीं इसलिए है अरजुन तु आसक्ति से रहतो कर उस यग्य के नीमित ही बरिबाती कर्म कर, यग्य मतलब जो आपका करता भी है, पांच प्रकार के यग्य है, उसके लिए ही कर्म करने चाहिए, अपनी इच्छाओं को पूरी करने के लिए, कामनाओं के लिए जो भी हम करते हैं, हम फसते हैं. यग्या से बच्चे हुए अन को खाने वाले से पुरुष सब पापों से मुझत हुजाते हैं और जो पापी लोग अपना शरीप उसन करने के लिए ही अनुपकाते हैं वे तो पाप को ही काते हैं. यह संत लोग क्यों कहते हैं कि वो उनका मुख्स हो गया होगा यह संत के बारे में क्यों यह कहते हैं कि उपक। क्योंकि उनका मुख्य लक्ष्य था यग्य करना मतलब कि ये पांच में से कोई एक यग्य भी अगर वो अच्छे से करते थे जीव दया का कोई काम करता है कोई दूसरी समाज सेवा करता है तो वो उनी के लिए जीते हैं वो सुबह से लेकर राद तक वही वो काम करते हैं और बीच में उनको जो भी खाना मिल जाए वो खा लेते हैं तो उनका मुख्य काम बैसा कमाना या अपने मोच सो पूरे करना नहीं होता है उनका मुख्य काम होता है परोक्तार और उसी में से वो जो भी बच जाए खाना वो खाना खा लेते थे वो तो इसलिए कहते हैं कि वो मुक्त हो जाते हैं पर हम लोग अगर कामना या थोड़ी सी भी होगी तो वो हमें वो चिपकेगी ही वो बंधन में तो डालेगी ही फिर भी यह कहते हैं कि modern age में संपूर्ण रूप से ऐसा होना अ कि अग्दम से महान नहीं हो सकते हैं प्रयास करना चाहिए महान होने का फर यह हूझै कि अगर नहीं भी कर सकते हैं तो युटनी को काम करें और यग्य के विशे में भी सोछें कि भी हमारे यह ए जो पांच निकालना ही पड़ेगा, तो हम मुक्त हो सकते हैं, आज नहीं तो अगले जनम में, आगे किसी जनम में हम मुक्त हो सकते हैं, और मुक्त नहीं भी होना चाह रहे हैं, तो at least सुखी हो सकते हैं, दुख कम से कम आएगा, योग और सन्यास में कर्म, अब यहां है ना, एक सबसे न नोट हो या करिए अब टाइप कर सकते हो तो टाइप कर लो क्रिश्नकोष.org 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 इसमें भगवद गीर्था के उपर मुझे जहां तक इतनी भी किताबिया मैंने पड़ी कि उसमें सबसे बड़ी व्याक्या मतलब एक ही स्लोग को बहुत अच्छे से समझना हो तो जो एक साधग संजीवनी करके बहुत बड़ी किताब है इतनी मौकी सी किताब है और लगबग 12 सो से भी अधिक यासा मेरे पास है उसकी एक कोपी गीता प्रेश की स्वामी राम सुग्दास ने लिखी है बहुत बड़ी है लेकिन उसका फाइदा यह है कि भले ही आप कोई एक ही स्लोग का ट संस्कृत का हिंडी है उतना ही लिखा है एक्स्ट्रा कुछ नहीं लिखा है ज्यादा समझाने के लिए कुछ-कुछ स्लोग में लिखा है कुछ-कुछ स्लोग में नहीं लिखा है तो वहां नहीं समझ में आता है एक तो हमारे जो डोक्टर साथ की है युग गीता उसमें भी विष्टार्ग से लिखा गया है और ये सातक संगंजीवनी है krishna course.org पर online है, उसमें भी बहुत विष्टार्ग से लिखा गया ई उसमें से कुछ चीजे ली है बहुत अच्छी चीजे हैं पहले लिखा है यहां पहले सन्यासिपद कहने से यह भाव मालूम होता है कि अर्जुन स्वरूप से कर्मों के त्याग को सेश्ट मांते थे बहरी कर्म वो कहता था कि भीक मांगना अच्छा रहेगा लेकिन मेरे अपने ही लोगों को मारना अच्छा नहीं लेगा तो वो सन्यास का मतलब समझता था कि युद्ध ना करना और सब कुछ उनको दे देना और खुद बले ही भीख मांगनी पड़े कोई दिक्कत नहीं तो उसको वो सन्यास समझता था इसलिये जह भगवान पहले सन्याशी पत दे अरजुन से कह रहे कि अरजुन तू जिसको सन्यास मानता है वास्तम में सन्यास नहीं है परन्टु कर्म फल का आसरी छोड़कर आपने करते रुप कर्म को केवल दुसरों के लिए करते उगदी में करता है वही वास्तम सचा है वो फल का सोत में लग जया ना कि मेरे सब मारे जाएंगे या में मारा जाओंगा, तो वो सब फल में चला गया हो उसका सिर्फ इतना ही करत अगर था कि वह एक शत्रीरा कर्म है, युध करना और वो धर्मयूक्त युध कर रहा था इसलिए उसको बिलकुल ही इसमें निरास होने की जरूवत नहीं थी, वो सन्यास को गलत समझ रहा था, सन्यास का गलत और्फ निकाल रहा, केवल अग्णिरहित होने से सन्यास ही नहीं होता है, जिसमें उपर से तो यग्याहवन आदी त्याग कर दिया, पदार्थों का जैसा वो मानता था, ऐसा अगर वो करता, तब भी उसके मन में वो ही सारी चीज़े रहती, तो वो सच्चा सन्यासी नहीं बन सकता था, इसलिए उसके लिए युद्ध करना ही ज्यादा बहतर था, समझ में आया सबको, सन्यासी अब योग का आ रहा है वई, योग के इसलिए उनलाइन क्लास कर रहे हैं, आप लोगों का भी इसमें पार्टिसिपेशन बहुत जरूरी है, अब यहां भी बहुत विस्तार से लिखा है, लोगों की प्राया यह धाना रहती है कि जो मनुस्य कोई भी क्रिया नहीं करता, सरुप से क्रियाओं और पदार्थों का त्याग करके वन में चला जाता है, अत्वा निस्क्री होकर समाधी में बैठा रहता है, वही योगी होता है, जैसे हम जो उच्छ राज योग की बात करते हैं, तो सिर्फ वही कल्पना होती है कि जो समाधिस्थ हो गया है, जो बिल्कुल हिलता डूलता नहीं है, कुछ नही करता है, तो सिर्फ ऐसा ही हम सोचते हैं न वो गलत है, परन्दु भगवान कहते हैं कि जब तक मनुस्य उत्पती विनासिल वस्तूं के आस्रे का प्याग नहीं कर सकते हैं, कोई न कोई वस्तूं का जब आपको डिपेंडेंसी है, तब तक वो योग नहीं है, मन से उनके सा अपना संबन जोड़े रहता है, तब तक वो कितना ही अक्रिय हो जाए, चितकी वित्यों का सरवता निरोध कर ले, पर वो योगी नहीं हो सकता, चितकी वित्यों का सरवता निरोध होने से उसको तरह तरह की सिद्धियां प्राब जरूर हो सकती है, पर कल्यार नहीं हो सकता अतात पर यह हुगा कि केवल बाहर से अक्रिय होने मात्र से कोई योगी नहीं होता योगी वह होता है जो उत्पति विनासिल वस्तों का आश्रह न रखकर कर्टब्य कर्म करता है कर्टब्य तो योगी के लिए भी है, सन्यासी के लिए भी है कर्तव्यों से आप विमुख नहीं हो सकते क्लियर है सबको ये प्रेजेंटेशन भी अप्लोड कर देंगे और यूटूब का वीडियो बना कर उसको भी अप्लोड कर देंगे कर्म करने वाला ही सन्यासि और योगी है कर्तव्य कर्म करते हुए निरलित रहता है इसलिए वा सन्यासि है उन कर्तव्य कर्म को करते हुए वा सुख दुख नहीं होता कर्मों की सिद्धी असिद्धी में वा सम रहता है इसलिए वा योगी है समता समत्तम योग उच्चते समता ही योग है तो यहां सिध्धी और सिध्धी में सम रहता है। चाए हम फैल हो चाए हम पास हो लेकिन हम सम रहे। समतार है अमारे अंदर हम इल्दित न हो। यह हुआ कि करम फल का आस्राइट नेकर करम करने से उसके करतत्व मतलब अपना अहिंकार कि मैंने किया। जुइन हैं अगर does इसे एंदर तो यही प्रयास हमें करना है यहार अगरा आ जीवन में कि जब भी हमें कोई दुख सताता है तो भी हम सम रहे और बहुत ज़्यादा सुख आ जाता है तब भी हम अभिमान या एंकार से यूपना हो जाएं तब भी हम सम रहे, समत्व रहे हमारे अंदर तो ये योग है असली योग यही है क्लियर है सबको? जब हम पहले ये जो वेबसाइट दी थी उससे हमने जो डीटेल में दिया अब ये गीता का जो स्लोक है उसका हिंदी अर्थ अगर हम पढ़ते हैं तो हमें आसानी से समझ में आ जाता है तीजे अगर ये पढ़ोगे हिंदी अर्थ तो इतना साही लिखा है तीन-चार लाइन लिखी है तो हो सबक्ता है वो उतना क्लियर नहो तो इसलिए ये बहुत अच्छी किताब है और ओनलाइन भी उपलब्द है krishnakourse.org योग में कर्म का महत्व अब ये बहुत ही practical tips भी है भगवत गीता में अधिक खाने वाले का योग सिद्ध नहीं होता खास रूप से students द्यान दें जिनको योग तो करना है योग में आगे बढ़ना है पर खाने पिने में बहुत ज़्यादा रूची है अधिक खाने वाले का योग सिद्ध नहीं होता करण कि अधिक खाने से अधिक भूख के बिना खाने से अधिक खाने से इन प्रकार की जीद बताएगी अधिक अन खा लिया बिना भूख के भी खाया या भूख से अधिक खाया जिससे पानी ज़्यादा बिना पड़ता है ज़्यादा अन खाने और पानी पिने से पेट भारी हो जाता है पेट भारी होने से सरील भी बोजील मालूम होता है, सरील में आलश्य सा जाता है, बार-बार पेट याद आता है, कुछ भी काम करने का अथ्वा साधन बजन जब द्यान की योग की जो भी क्रिया है वो करने का मन नहीं होता, ना तो सुपरोग बेठा जाता है और ना सुपरो पढ़ा हो योग में सिखा हो, खाने पीने का और योग में जो लचिलापन है या योग में जो बताय गया है आहर के बारे में, उसपर कुछ बताओ, कुछ बोलो, किसी को और कोई लोजिक पता हो, साइन्स पता हो, कि अधिक खाने से क्यूं दिक्कत होती है? योग के कोई स्टूडन आज सब सो गए हैं क्या क्या लिखा है हाँ मिताहार अच्छा अच्छा मिताहार के बारे में बता गया है चलो ठीक है फिर आगे चलते हैं ऐसे ही बिल्कुल न खाने से भी योग सिद नहीं होता करने की भोजन न करने से मन में बार-बार भोजन का पिंतन होता है सरीर में सक्ति कम हो जाती है मास मज्जा आदी भी सुखते जाते हैं सरीर सितिल हो जाता है चलना फिरना कठिन हो जाता है लेटे रेने का मन करता है जीना बारी हो जाता है बेश करके अभ्यास करना कठिन हो जाता है चित परमात्मा में लगता ही नहीं आता ऐसे पूरुस का योग कैसे सीध होगा नहीं होगा बिलकुल खाये बिना कोई नवरात्र कर रहा है क्या एकदम पानी पर मैं देखो मोदी जी जैसे हैं जो हम तो ये मानते हैं कि वो बहुत ही उच प्रकार के सादक है वो पूरे नो दिन सिर्फ पानी पर रहते हैं उनकी बात अलग है उनकी एज भी ज़्यादा है आपकी हमारी एज ऐसी है कि जिसमें हम लोग बिना खाये रहना मुस्किल है और मैंने जैसे कहा स्टेप बाइ स्टेप होता है अचानक हम इतने बड़े सादक नहीं हो सकते है तो अगर कोई इस तरह का प्रयोग कर रहा है बिना सोचे समझे तो अभी भी उसको बंद कर दें बिना खाये पिए रहना मुस्किल है और उसमें कभी-कभी चक्कर आ जाते हैं ग्लुकोस कम हो जाता है नमक तरीर में कम हो जाता है डिहाइडरेशन जैसा भी होता है बहुत सारी समस्थे होती है तो वो आसान नहीं है सबके लिए तो यहाँ भी वही बताया गया है कि बिना खाये भी आप योग नहीं कर सकते मतलब कि ऐसा नहीं कि सुबह सुबह पहले खाया और फिर योग किया जो एकदम पूरे दिन कुछ भी नहीं खाते है उनके लिए बताया गया है अरुएद में बहुत अच्छा बताया है कि 6 कलाग से ज़्यादा भुखे नहीं रहना 6 गंटे से ज़्यादा 6 गंटे से ज़्यादा भुखे नहीं रहना चाहिए यहाँ भी यही बात आती है कि बिल्कुल न खाने का भी योग सिद्ध नहीं होता खाने पीने और योग के विश्यादा जो गीता में कहा गया है इसमें कोई question बहुत ज़्यादा खाना और बिल्कुल न खाना दो ती जो के बारे में बताया है उसमें कोई question किसी का ओके फिर सोने की बात आ रही है जिसका ज़्यादा सोने का सुभाव होता है उसका भी योग सिद्ध नहीं होता कारण की ज़्यादा सोने से सुभाव बिगर जाता है असाथ बार-बार नीन सताती है पड़े रहने में सुख और बैठे रहने में परिश्रम मालूम होता है ज़्यादा लेटे रहने से गार्ड नीन भी नहीं आती गार्ड नीन आने से सुपन आते रहते हैं अंकल्द विकल्द होते रहते हैं, शरीद में आलस्य भर्या रहता है, आलस्य के कारण बैठने में कटना ही होती है, अतर वह योग का अभ्यास भी नहीं कर सकता, फिर योग की सिद्धी कैसे होगी, बहुत ज्यादा जो सोते हैं, बताओ चलो कितना सोना चाहिए? अब यह तो बहुत सरल प्रस्ट ने पूचा है, कितना सोना चाहिए? गंटे, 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 और कोई, गंटे किता अंजली ने बताया, और कोई अईरुएद में घंटो के हिसाब से नहीं दिया है, बहुत अच्छा उसमें कॉंसेप्ट दिया है, कि जब आपका पिछला खाना हुआ, रात का खाना खाया हुआ है, उसका सही सही पाचन हो जाए, और आपको स्वतही एक आँखें आपकी खुल जाए, या आपको स्वतही लगे कि हाँ निंद खुल गई है, और एक प्रेशर जैसा मालूम होने लग जाए, मोसन होने के लिए प्रेशर जैसा मालूम हो जाए, तो वो केते हैं कि परियाप निंद हुई है, उसमें घंटो का हिसाब नहीं है, पर जैसे अगर रात को आपने बहुत लेट खाना खाया है, तो फिर आपको पाचन होने में टाइम लग जाएगा, तो फिर आपको सुबर जली उठने का प्रयास करना कई बार ब्यर्थ हो जाता है, जबरजस्ति उठतो जाते हैं, लेकिन वो आदर्स्थिती नहीं है, उसमें फिर समस्या होती है, इसलिए आदर्स्थिती यही है क आप जली खाना खाले, रात को बहुत ज़्यादा नखाएं, दूद भी जली पी ले और जली सो जाएं, तो आपको आराम से चाहे पांच गंटा हो, चाहे छे गंटा हो, पर वो अपने आप ही नींद खुल जाएगी, और उसमें आपको, आपके स्वास्ते को कोई नुक्श तो भी हो सकता है, वो अच्छे से पाचन नहीं हुआ होगा, तो चे गंटे, आठ गंटे ठीक है, वो भी एक नियम है, मौडरन साइंस में, लोग उसकी भी चर्चा करते हैं, और उसमें मदबेद भी है, कोई चे गंटा करता है, कोई आपको, यह बहुत अच्छा सिद्दा है, अईरुएद में, तो पातन ठीक-ठीक हो जाए, वो जरूरी है, और ऐसा भी लिखा है, जो लोग बहुत ही ज्यादा कमजोर होते हैं, जिनको कोई बीमारी है, ऐसी कुछ बीमारीों के बारे में भी बता गया है, उसमें भी सोने का अईरुएद में बताया गया है, कि उ घर पर खाना लेट होता होगा, दस बजे बाद खाने वाले भी हैं क्या? कोई है, रात को दस बजे के बाद खाने खाते हैं, भी देव संस्कृति में रह रहो, थोड़ा कुछ तो जानते होंगे, तो आश्रा करते हैं कि घर पर भी उसको फॉलो करने का प्रयास करते होंगे तो ये ज़्यादा सोने वाला, जब अधिक सोने से योग की सिद्धी नहीं होती तो फिर बिल्कुल ना सोने से योग की सिद्धी कैसे हो सकती है? क्योंकि आवस्यक नीन न लेकर अधिक जगने से बैठने पर नीन सताएगी, जिससे वो योग का अभ्यास नहीं कर सकता है, उच्छा में, राज को लेट सोए, फिर भी उड़ गे, और फिर नीन सताती रहती है, तो कहते हैं, जो बिल्कुल नहीं सोते हैं, वो भी योग नहीं कर सकते हैं, अब वो पढ़ोगे ना, उसका जो मुख्य स्लोक है, तो अब आसानी से समझ में आएगा, ये अर्जुन ये तो यथा योग ये अहार विहार करने वाले का, कर्मों में यथा योग ये चेश्टा करने वाले का, और यथा योग ये सोने तथा जागने वाले का ही सिद्ध होता है, ये सोर्वा और सत्रवा स्लोक है, कर्म का फल चाहना मनुस्य के लिए हितकारक नहीं है, इतने भी कर्म इमानदारी नहीं है अन्ता कर्मकाफल चाहना मनुस्री के लिए इतका रगनी है देखो बहुत ही अच्छी चीज़ इसमें बताई है कि क्यूं नहीं चाहना चाहिए हमें कर्मकाफल कि भई हमने पढ़ाई की हमने कोई कॉंपिटिशन एक्जाम पास करी और हमें कोई सरकारी जोब मिल गई और या फिर हमें बहुत अच्छी जोब मिल गई तो वो तो हमारी मेनत है उसका फ़ल भुगतने में हमें क्या दिक्कत है पर यहां यह है कि तिर्फ आपके कर्म नहीं थे किसी ने पहले तो यह जैसे अप पढ़ाई की तो पहले किसी ने यूनिवर्सिटी बनाई, किसी ने सिलेबस बनाया, किसी ने पढ़ाया, फिर आपको नोकरी में भी बहुत सारे लोगों का सपोर्ट मिला तब जाके आपने अपने कर्तवियों को पूरा किया तो इस तरह से हम लोग कर्मों के दुआरा एक सबसे बड़ी समस्या है, कि आदमी जो भी पैसा कमाता है, उसे लगता है कि ये सिर्फ मेरी मेनत है, सिर्फ मेरा आधिकार इसके उपर, फिर वो उसको किसी भी हलत में छोड़ना नहीं चाहता, किसी को भी दान देने के लिए उसका मन नहीं करता है, तो ये गलत है, जहाँ-ज जहां जहां से आपने कुछ लिया है, सीखा है, वहां उनके प्रती भी आपका करते हुए है, युनिवर्सिटी के प्रती भी आपका करते हुए होगा, कई सारे बच्चे मेंने देखा है, आज भी में जानता हूं, स्टुरेंस को अच्छी जोग मिलने के बाद वो ओनलाइन AWG में दान करते रहते हैं, तो थोड़ा-थोड़ा एक दम से कोई ऐसा नहीं हो सकता कि सब कुछ दान कर दे, लेकिन सबका अपना-पना लेवल होता है, कोई अपने इंकम का एक परशन देता है, कोई दस परशन देता है, कोई साल में एकात बार दान करता है, कोई हर महीने दा तो सबको अपना-पना लेवल है पर दान करते रहना चाहिए यह भी अपना करता है है तो उसको नहीं बुलना चाहिए कुदि उनके बिना आपको यह सिद्धी नहीं मिलती फिर्फ आप अखेले करोगे तो कुछ नहीं होगा इसलिए फिर्फ अपना अधिकार उस पर नहीं ज कर्म छोड़ो कर्म न करने में आसकती होने से आलस्य प्रमाद आदी होंगे आजकल के युवाओं में ये बहुत बड़ी समस्या है कर्म फल में आसकती रहने से जैसा बंदन होता है वैसा ही बंदन कर्म न करने में आलस्य प्रमाद आदी होता है क्योंकि आलस्य प्रमाद का भ कहीं भी होगी तो बांजने वाली होगी कुछ कहता है ना कोई बिचारा कोई अच्छा काम बताता है या कुछ क्रियेटिव बोलता है तो उसको कहते हैं यार यह बहुत ज्यादा दिमाग लगाता है अराम करो सो कुछ करने की जरूत नहीं है तो इस तरह के प्रमादी लोग हैं, उनको सुख तो दिखता है उसमें, अलब से प्रमाद में, पर उसका फल अदोगती है, नुक्सान है, क्योंकि अगर आप, तोचों कि अगर आपका जीवन सिर्फ सोते रहने में ही जाया है, तो ऐसा कौन सा प्राणी है जो सोता रहता है, सा सबसे ज़्यादा, जिसके बारे में कहा जाता है कि यह बहुत ज़्यादा सोता रहता है, कौन सा प्राणी है? पिर नुश्य ही हो सकता है? मनुष्य फिर भी आपको दिन में जाकता हुआ नजर आएगा पर एक प्राणी के बारे में कहते हैं कि हलाकि वो सिर्फ कहावत है कहते हैं कि इसकी तरह तुम सोय रहते हो गटर में पढ़े रहता है यह प्राणी कौन सा है बताओ सुवर सुवर के बार से कहता जाएं सभी बात है पढ़ा रहता है हो अलग से प्रमाद तो भविश्य में ऐसा नहों कि नहीं सुवर का ही अवतार मिल जाए फिर सोते रहने का बहुत ज़्यादा मोका मिलेगा पर गटर मिलेगी वहाँ अपने को वो डैड नहीं मिलेगा चलो तो मतलब यहां यही है कि न कर्म करने में भी आ सकती नहीं है अपना करते हुए कर्म करते रहना ही एक मात्र उपाई है सिद्धी और सिद्धी में समता बनी रहनी चाहिए कर्म का पूरा होना ना होना सांसारिक दस्टी से उसका फल अनुकुल होना अत्वा प्रतिकुल होना उस कर्म को करने से आदर निरादर प्रसंसा निंदा होना अंतर करन की सुद्धी होना या ना होना आधी आधी जो सिद प्रश्चान के लिए जब बहुत अच्छा है मन का त्रान करता है इसलिए मंत्र कहते हैं तो वो करते रहना चाहिए चाहिए उसमें आपको कुछ चिद्धी मिल रही है या नहीं हो सकता है कि अगर जब नहीं करते तो और ज्यादा गलत विचाराते और कभी-कभी तुरंट का तुरंट फल कभी नहीं मिलता है आज आपने अगर नवरात्र में पूरे नौ दिन जब किये अच्छे से तो हो सकता है उसके बाद भी उसका आपको प्रभाव दिखने लगेगा कभी-कभी तो तुरंट भी दिखता है जैसे योग में आप अगर भस्त्री का प्राणयम लेने लगते हैं तो उससे थोड़ी सांती महसुस तुरंट होने लगती है और कभी-कभी यह होता है कि आपने नियमित रूप से रोज एक-एक घंटा योग किया और आपको फिर जब योग नहीं करते हो तब भी उसका आपको रिजट मिलता रहता है तब भी आपको मन में स अधिकार है उसके फलों में नहीं इसलिए तू कर्मों के फलका है तू मत हो तेरी कर्म करने में आ सकती भी नहीं हो अब यह चीज आपको क्लीर हो गई होगी क्योंकि उसकी हमने विस्तार से चर्चा कर लई यहां पर कृष्ण कोर्स जो टोट वार्जी में दी गई है कोई क्वेश्चन किसी को कुछ एड करना है जोड़ना है आज तो वन वे कॉम्यूनिकेशन हो गया वही ज्यादा कुछ आप लोगों ने बोला ही नहीं किसी को कुछ बोलना है अनीमित आ गया ना फिर और कौन आया दुर्गेश मनोती मनोती नहीं यह मुश्कान मुश्कान नहीं आई सुब्रा आ गई विकाश विकाश नहीं आया ठीक है फिर तो नवरात्र में कितना हो सके जब वगयरा करो नवरात्र का लाब लो यह नव दिन बहुत विशेश है अगर इसको भी हम दूसरे दिनों की तरह अलस्प्रमाद में बिता देंगे बातों में बिता देंगे तो यह nine days बहुत ही crucial है उसका लाब ले लेना चाहिए तो जो भी अच्छा लगे स्वाध्य अच्छा लगे तो वो करो जब अच्छा लगे तो जब करो और खाने पर control करो जितना भी हो सके अपने हिसाब से करो साम को डॉक्टर साब की class जरू करो उसकी नौट्स बनाओ जिनको भी attendance की समस्या है वो या दिपावली में इस बार तो ऐसा है कि सब घर पर ही है तो घर जाने की तो बात ही नहीं है पर कभी कभी क्या है कोई कोई काम रहता है अब आपको इस टाइम पर तीन बीस को कुछ काम आ गया कुछ आ गया तो यह सब attendance आपको काम आएगी तो डॉक्टर साब की class कर लो उसकी attendance के लिए भी आगे जाके सोचा जा सकत कोई question? Shanti Paath? बोलो Manuti नहीं सर कुछ नहीं चुबरा? नहीं सर कुछ नहीं चलो Shanti Paath Om Deo Shanti Anta Rikshagum Shanti Prithavi Shanti Rapaha Shanti Roshadaya Shanti Vanaśvataya Shanti Rvishve Deva Shanti Brahma Shanti Tarva Gum Shanti Shanti Reva Shanti Sama Shanti Redi Om Shanti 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 Tarva Rishta Sushantir Bhavatu जो भी छोड़ना चाहते हैं वो meeting Left cursor, leave cursor Thank you sir Welcome किसी को कुछ पूछना हो बात करनी है तो पूछ सकते हैं अभी भी बागी सब left कर सकते हैं पर नाम अनिमीद बोलो नवरात्री के टाइम पर किस साधना के उपर जदा ध्यान देना चाहिए नवरात्री के उपर किस साधना में जदा ध्यान देना चाहिए किस साधना में यह सर किस साधना में मतलब कौन से प्रकार की साधना में ध्यान साधना या योग साधना अच्छा देखो वैसे तो ज्यान की यह पर मंतर साधना सर उसमें है न अपना अपना एक जो अपनी परस्नालिटी है अपने विचार है उसके अनुसार मुझे लगता ह कोई भी साधना करो डिकत नहीं है कई ऐलसाधना के लिए मुखे रूप से है मूझे विए वी हुद और जादना कर लो साधना के जितने वी प्रकारे उसमें से कोई भी कर लो जो는 है अपनी बास कता था हूँ तो मुझे जब ज्यादा सूट अगती अगता है इस तरह से सा θα्धना अब लोगों को अपने साव से सोचना चाहिए विए अपनी क्या परिस्किति है इसमें हमें क्या है मैं और लगता है नए से थीक से नहीं हो रहे हैं क्योंकिए स्टुडेंट हो इस नहीं सय बी-जे-थी आ पिर कोई भी साथना कर लो पर जैसे आपको अगर भले ही योग के स्वेस नहीं हो पर जैसे योग में आगे बढ़ना है या आपको लग रहा है कि कुछ आसन वगेरा भी होने अपने अंदर थोड़ी सी कुछ सिसिल उता हो ज्यादा है या फ्लेक्सिबिलिटी नहीं है तो योग की साथना करते हो तो वह भी साथना ही है उसमें भी कोई गलत नहीं है करने में हलो जी सर जी सर क्लियर हो गए ओके ठीक है फिर मिलते हैं जी सर प्रणाम सर प्रणाम है करते हैं जी सर चब्राइब प्रणाम